नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल गोविंद Gopal में फिर से एक बार। दोस्तों आज इस वीडियो में हम फिर से बात करेंगे शिक्षा मित्रों को लेके। शिक्षा मित्रों को लेके हम इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि शिक्षा मित्र संगठन के दो pradesh adhyaksh एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। कहने के तौर पर तो बस इतना है कि दोनों ही प्रयास कर रहे हैं शिक्षा मित्रों के हित के लिए, लेकिन इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो शिक्षा मित्रों के लिए यही है कि वो एकजुट होकर एक कार्य करें। अब अगर इनमें फिर से फूट पड़ती है या अलग-अलग तरफ दौड़ लगाते हैं, अलग-अलग भागते हैं, तो उनके हाथ में कुछ नहीं आएगा। इसी का परिणाम रहा है कि अभी तक शायद हाई पावर कमेटी की रिपोर्ट भी सामने नहीं आ पाई, क्योंकि कभी भी कभी सामूहिक रूप से सभी संगठनों ने एक साथ मुख्यमंत्री से वार्ता नहीं की है। इस समय जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का और साठ पैंसठ कट ऑफ लग गया, चालीस पैंतालीस नहीं लग पाया, जिसकी वजह से शिक्षा मित्रों का ये आखिरी मौका भी उनके हाथ से चला गया। भले ही सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार की दया पर ये कह रखा है कि सरकार चाहे तो इनको अगली भर्ती में मौका दे, यानी कुल मिला के ये भी एक आदेश नहीं है, स्पष्ट तौर पर ये सभी की समझ में आ गया है। सरकार की दया पर ही निर्भर है कि वो अगली भर्ती में शिक्षा मित्रों का जो है एक और अवसर दे सकती है, एक अवसर देगी। सुप्रीम कोर्ट होप करता है ऐसी, यानी वी होप लिखा हुआ था ऑर्डर में आई थिंक, तो जाहिर सी बात है कि इसके लिए कोई भी दबाव नहीं बनाया जा सकता है। इसलिए अब pradesh adhyaksh जितने भी हैं, दो अध्यक्ष तो हम आपको बता देते हैं, एक Hridesh dubey हैं pradesh adhyaksh शिक्षा मित्र संगठन के, उन्होंने भी यही प्रयास किया है कि अब वो मुख्यमंत्री से वार्ता करेंगे और शिक्षा मित्रों की तरफ से जितनी भी अब तक तमाम गलतियां हुई हैं या जिन जिन शिक्षा मित्रों की वजह से ऐसा लगा कि शिक्षा मित्र सरकार विरोधी हैं, उन सभी बातों की माफ़ी मांगते हुए वो माननीय मुख्यमंत्री से प्रार्थना करेंगे कि आप कैसे भी करिए, बस इन लाखों परिवारों को जीवन यापन करने के लिए अपना आशीर्वाद दीजिए, इनका कल्याण कीजिए। ये आपकी तरफ आशा भरी निगाहों से देख रहे हैं। ऐसा कैसे होगा, इसके लिए जो pradesh adhyaksh Hridesh dubey जी हैं, उन्होंने ये पहले ही एक पोस्ट में लिख के कहा था कि हम मुख्यमंत्री से मिलने के लिए प्रार्थना करेंगे, उनसे बात करेंगे, लेकिन उसके बाद उनकी जो सेकंड पोस्ट आई वो हम आपको बताएं कि उसमें उन्होंने कहा है कि कम से कम पचास हज़ार पत्र माननीय मुख्यमंत्री जी के पास पहुंचने चाहिए। हर ज़िले से हर शिक्षा मित्र इसको जो है माननीय मुख्यमंत्री जी के लिए एक रजिस्ट्री करे। वो पत्र क्या है, वो पत्र हम आपको नीचे हमारे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है W W dot Govind Gopal dot com. आप उस पर जाके उस पत्र को पढ़ सकते हैं, उसको प्रिंट निकाल सकते हैं और प्रिंट निकालने के बाद बस आपको अपना नाम लिखना है और अपना स्कूल का नाम लिखना है, फ़ोन नंबर लिखना है। तो ये पत्र जब आप इसको प्रिंट आउट निकाल के रजिस्ट्री करेंगे तो इस तरीके से उस पत्र के द्वारा, यानी ऐसे एक एक करके पत्र, जब पचास हज़ार पत्र का टारगेट बनाया है Hridesh dubey जी ने कि इतने पत्र माननीय मुख्यमंत्री के पास पहुँचे चाहिए, तो शायद माननीय मुख्यमंत्री जी का हृदय कुछ पिघल जाए। कहने की बात यहाँ यह है कि पहले तो आप उस पत्र को पढ़िए, उस पत्र में बड़ी मार्मिक भाषा लिखी हुई है, आशा भरी निगाहों से माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ शिक्षा मित्र देख रहा है, अपनी पुरानी गलतियों को लेके माफ़ी भी मांग रहा है। तो वो एक पत्र अच्छा खासा आ, सही है एक तरह से। तो अगर वो ऐसे पत्र शिक्षा मित्र भेजते हैं तो सरकार की निगाह में शायद कुछ हो ना हो, लेकिन इतना तो कर ही दे सरकार की जो हाई पावर की कमेटी है उसकी जो रिपोर्ट है उसको लागू कर दे, और ताकि जितने भी शिक्षा मित्र परेशान हैं, जो चाहे टेट पास हो चाहे नॉन टेट पास हो, उनको एक स्पष्ट रूप से ये दिखाई दे कि आखिर हमारा भविष्य क्या है। उनहत्तर हज़ार वो शिक्षक भर्ती में जो सिलेक्ट नहीं हो पाए वो भले ही अगली भर्ती का जो है इंतज़ार कर सकते हैं, और अगली भर्ती कब होगी ये भी स्पष्ट नहीं। उससे पहले दो मुख्य जो काम हैं वो माननीय मुख्यमंत्री जी के हाथ में हैं। वो है एक तो हाई पावर कमेटी की रिपोर्ट को प्रकाशित करना, उसे शिक्षा मित्रों के समक्ष ला के उनके लिए उन्होंने क्या सोच रखा है वो सामने आना, और दूसरा है नई शिक्षा नीति में भी इन इन शिक्षा मित्रों का क्या स्थान रहेगा, क्या प्री प्राइमरी में स्थायी रूप से इनको वेतन देते हुए रोजगार दिया जाएगा या मतलब परमानेंट किया जाएगा। जो आज स्थिति है उसमें उससे बेहतर स्थिति नई शिक्षा नीति में क्या शिक्षा मित्रों को मिलेगी। तो इन सब पत्रों का प्रभाव पड़ेगा, इसलिए उन्होंने ये पत्र लिखा है। नीचे वेबसाइट है W W dot Govind Gopal dot com, इस पर जाइए, पत्र को पढ़िए, चाहे लिखिए, प्रिंट आउट करवाइए, कुछ भी करिए, इसको रजिस्ट्री हर शिक्षा मित्र माननीय मुख्यमंत्री जी के लिए करें। तो ये तो रही थी Hridesh dubey जी का प्रयास। लेकिन अब यहाँ हम आपको बताएं कि Hridesh dubey जी ने जो प्रयास किया था कि एक इससे पहले कि मैं माननीय मुख्यमंत्री से बात करूँगा, मुझे हर ज़िले से कम से कम बीस बीस लोग चाहिए और हमारे संपर्क में आए और हम जो है इनसे बात करें। लेकिन यहीं इसी दौरान हम आपको फिर एक अध्यक्ष के बारे में बताएं, वो है अभय कुमार सिंह, शिक्षक शिक्षा मित्र संगठन है इनका, ये भी pradesh adhyaksh हैं। मुख्य रूप से वैसे तो ये टी ई टी उत्तीर्ण शिक्षा मित्र संघ के बारे में बात करते हैं, टेट पास शिक्षा मित्रों का इन्होंने मुख्यमंत्री के सामने कई बार पक्ष रखा है। उनका भी एक मैसेज आया, उन्होंने भी संदेश दिया है कि मुझे भी हर ज़िले से कम से कम दस शिक्षा मित्र ऐसे चाहिए जो सक्रिय हों और आगे मुख्यमंत्री से वार्ता के लिए प्रयासरत हों। हम चाहते हैं कि हर ज़िले से दस शिक्षा मित्र इकट्ठा हो, एक लखनऊ में बैठक होगी, लखनऊ में उन लोगों को बुलाया जाएगा और एक सक्रिय कमेटी बनाते हुए माननीय मुख्यमंत्री से अनुग्रह विनुग्रह करके किसी भी तरह से करके जो सबसे पहला टारगेट होगा वो यही होगा कि हाई पावर कमेटी की रिपोर्ट को प्रकाशित किया जाए, बाहर लेकर आया जाए। यहाँ जैसे ही ये खबर सामने आई तो सबसे बड़े चौंकाने की बात यही थी कि फिर से शिक्षा मित्र अलग अलग गुट बनाकर माननीय मुख्यमंत्री से मिलने का प्रयास कर रहे हैं। उधर Hridesh dubey जी कर रहे हैं और इधर बाद में अभय कुमार सिंह जी की पोस्ट आई तो अभय कुमार सिंह जी की पोस्ट को पढ़ के Hridesh dubey जी को भी थोड़ा दुख हुआ और उन्होंने फिर अपनी पोस्ट में यही स्पष्ट कर दिया कि हम नहीं चाहते कि शिक्षा मित्र अलग अलग जाके उनसे मिले। हमारे शिक्षा मित्र हों चाहे उनके हों, सभी शिक्षा मित्र एकजुट होकर एक ही बार एक ही संगठन एक ही आदमी जाके उनसे मिले और अपनी मांग रखे। हम बार बार नहीं जाएंगे, इसलिए उन्होंने ये भी लिखा कि अब मैं ये काम नहीं करूँगा। बाकी ये है कि अभय कुमार सिंह जी जाएं, मुख्यमंत्री से बात करें, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। शिक्षा मित्र एकजुट हो जाएं, बस यही है। और अब इस समय ना तो कोई कोर्ट के रिव्यू के चक्कर में पड़े, पुनर्याचिका में पड़े, कुछ नहीं। माननीय मुख्यमंत्री जी से ही शिक्षा मित्रों के लिए कुछ करवाने के लिए प्रयास किया जा रहा है। फिलहाल आप बस इतना ही कीजिएगा कि पहले तो Hridesh dubey जी की जो पत्रों वाला जो यो, जो उन्होंने प्लान बनाया है उसको थोड़ा सफल कीजिए, अपने साथियों को भी इसके बारे में बताइए। इसके लिए आप हमारी वीडियो को भी अपने साथियों के साथ शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि जब तक आप इसको लाइक नहीं करेंगे ये और शिक्षा मित्रों तक नहीं पहुंचेगी। तो ये आपको लाइक इसे ज़रूर कर दीजिएगा। तो बस दोस्तों आज इस वीडियो में इतनी ही खबर थी और हम ऐसे ही अपडेट आपके लिए लेके आते हैं। बेसिक शिक्षा से जुड़ी खबर, शिक्षा मित्रों से जुड़ी खबर हम आपको इस चैनल के माध्यम से देते हैं। तो आप प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबा दिएगा ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें वो आपके पास नोटिफिकेशन के द्वारा पहुंच जाए। और इस वीडियो को हम फिर से कहेंगे कि लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। हमारी वेबसाइट www.govindgopal.com पर जाकर विजिट कीजिए, वहां आपको इस पत्र का प्रारूप मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको निष्ठा के जो ट्रेनिंग चल रही है उसके भी आंसर उसमें मिल जाएंगे। तो बस हम आपसे इजाज़त लेंगे, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।